नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जिसका नाम है krackofficer. जी हाँ, आज मैं फिर से आ चुका हूं। मैंने इससे पहले आपको triangles का, अगर आप प्लेलिस्ट में जाके देखें, सो वो कुछ कॉन्सेप्ट समझाया था, ठीक है। सो कॉन्सेप्ट के बाद आज मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाया हूं जो हमारे board exam बहुत ही ज्यादा नजदीक है, उनके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो आज हम इन क्वेश्चंस को देखेंगे और जिसने पुरानी video, कॉन्सेप्ट video मैंने बना रखी, चैप्टर मैंने करा रखे हैं, ठीक है, वो वहां से आप प्लेलिस्ट से जाके देख लीजिए और आपके अपना मटेरियल जो भी यूटिलाइज कर सकें प्लीज कर लीजिए, क्योंकि board exam नजदीक है और आपको कॉन्सेप्ट के क्लासेस मैंने बना रखे हैं, उसको आप देख लीजिए और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी उसमें करा रखे हैं, ठीक है। सो पहले तो कहूंगा video को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। देखिए अभी ये अंडररेटेड चैनल है, मतलब अभी ही मैंने बिल्कुल चालू करा है, मीन्स जनवरी में, ठीक है। सो इसलिए अभी ये ज्यादा ग्रोथ नहीं कर पाया है, लेकिन मैं बेस्ट से बेस्ट आपको कोशिश कर रहा हूं कि प्रोवाइड करा सकूं मटेरियल जिससे आपके board exam में 95 प्लस बनेंगे, गारंटी बनेंगे, अगर आप एक बार यूज तो करिए मेरा मेथड, ठीक है। और सैंपल पेपर्स भी मैं आपको सॉल्व जल्दी ही कराने वाला हूं, ठीक है। थोड़ा सा भी टाइम का शॉर्टेज हो जाता है मेरे को, यूपीएससी वगैरह का भी बैच को अटेंड करना पड़ता है, एनडीए का भी, इसलिए, ठीक है। तो फिलहाल तो हम इसमें आते हैं, आपका जो क्वेश्चन लिखे हैं आज इंपॉर्टेंट, उसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, देखिए इसको करने से पहले मैं ये कर लेता हूं क्योंकि ये थोड़ा सा शॉर्ट है, जगह हो जाएगी, इसको मिटा देंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए एक फिगर बनाए हमारे पास, angle D equals to angle C, ये एंगल और ये एंगल बराबर है, ठीक है। Then it is true that triangle ADE और एसीबी, एडी मतलब ये छोटा वाला एडीई और ये बड़ा वाला एसीबी क्या है, ये कौन सा साइन है, सिमिलर है। क्यों ऐसा क्यों, हमें पता है। देखिए अगर मैं बात कहूं इन ट्रायंगल एडीई और दूसरा कौन सा है, ट्रायंगल एबीसी या एसीबी, चलो जैसे लिखा है वैसे ही लिखते हैं, एसीबी, यही तो है। एडीई में क्या है, आप देख रहे हैं ये एंगल ये एंगल इक्वल है, मतलब angle C equals to angle D, ये गिवन है। और हमें पता है दोनों में एक एंगल ए कॉमन है, angle A equals to angle A, ये क्या है, कॉमन है, ठीक है। अब दो एंगल आ गए हमारे पास, हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी एंगल एंगल एंगल, जब भी हमारे पास दो एंगल कॉमन आ रहे हैं, so we can say that the third angle must be also equal, है ना। यानी तीसरा जो एंगल होगा वो भी क्या रहेगा, वो ऑटोमेटिकली बाय प्रॉपर्टी कौन सी वाली, ट्रिपल ए क्राइटेरियन है। इससे क्या होगा, वो जो थर्ड एंगल है वो भी इक्वल हो जाएगा। और जब तीनों एंगल इक्वल हो रहे हैं सो हम क्या कह सकते हैं, triangles वो क्या है, सिमिलर है। सो यही तो प्रूव करना था, सो यही तो बताना था ये सिमिलर क्यों है, यानी इसलिए सिमिलर है, बस ये रही। अब आ जाइए दूसरे क्वेश्चन में। देखिए क्वेश्चन बहुत आसान से आएंगे, शॉर्ट था इसलिए मैं आपको यहाँ पे छोटा सा बता दिया। अब ये क्वेश्चन एक और है, देख लेते समझ लीजिए, बहुत बहुत आसान क्वेश्चन बीपीटी के ऊपर, कोई ज्यादा मुश्किल मेहनत वाले नहीं है तो डरना नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन लिखा देखिए, A and B are respectively the points on the sides of P Q and P R of a triangle P Q R. देखिए पी क्यू आर की बात कर रहा है, हम खींच लेते हैं, बना लेते हैं पहले पी क्यू आर, ठीक है, पी क्यू आर, ठीक है। क्या कह रहा है, A and B are respectively the points on the side P Q. P Q और पी आर पे दो साइड पॉइंट है, ठीक है, पी एंड क्यू, क्यू ऐसे, ठीक है। <clears throat> पी क्यू कितना है, 12.7, एक सेकंड, पी क्यू, अरे ए बी पॉइंट है ना भाई साहब, <laughs> ए और बी। अब पी ए, हाँ पी क्यू कितना है, साढ़े बारह, साढ़े बारह ये पूरा, ठीक है। उसके बाद पी ए कितना है, ये पांच, पांच, बी, बी आर कितना है, छह सेंटीमीटर, छोड़ो ना, ठीक है। पी बी कितना है, चार, ठीक है। अब देखिए ये आ गया, हमें ये प्रूव करना है A B parallel to Q R. A B Q R है, अगर है क्यों है, क्या रीजन है, है या नहीं है, प्रूव नहीं करना है, ये है या नहीं है पैरेलल। सो <clears throat> हमें ये बताना है। अब आप देखिए ये कैसे बताएंगे, अगर मैंने फिगर बनाया तो हमें ऐसा लग रहा है हाँ ये पैरेलल है, लेकिन देखते हैं पैरेलल के लिए कंडीशन क्या होती है। हमें पता है यहां पे क्या है, दो ट्रायंगल दिख रहे होंगे, ट्रायंगल कौन सा, पी ए बी, और दूसरा कौन सा है, पी क्यू आर। ये दो ट्रायंगल दिख गए हमें, ठीक है। हमने पढ़ रखा है, प्रॉपर्टी पीछे पढ़ रखी है, अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, मतलब triangle P A B similar triangle P Q R, अगर ऐसा होगा तो इसका मतलब क्या, P A by A Q equals to P B by B R.
ये होना चाहिए, प्रॉपर्टी हमने पढ़ी हुई है, ये होना चाहिए, ठीक है ना। सो हम चेक करते हैं क्या ये ऐसा इक्वल बन रहा है या नहीं बन रहा है। वैल्यू पुट करेंगे, देखिए पी ए की जगह पी ए लिख लेता हूं पांच, ठीक है, ए क्यू की जगह ए क्यू नहीं निकला यानी साढ़े पांच से माइनस कर दीजिए ना, साढ़े पांच से पांच माइनस कर दीजिए, ठीक है। सो ये कितना आएगा, फाइव बाई कितना आएगा, साढ़े पांच से पांच माइनस कर दूंगा, साढ़े सात, साढ़े सात, ठीक है ना। अगर इसको और सॉल्व करूं तो पिचहत्तर सौ यानी पच्चीस दूनी पच्चीस तिया यानी दो बाई तीन, कहने का मतलब, ठीक है। अब ये देख लीजिए ये वाले का P B by B R को, पी बी कितना है अपने पास चार और ये कितना है तीन, दो दूनी दो तिया, अब ये देखिए दो बाई तीन, दोनों में क्या आ रहा है, ये भी दो बाई तीन आ रहा है, ये भी दो बाई तीन आ रहा है, यानी क्या हो रहा है, ये तो भाई है, ये तो प्रूफ हो गया, यानी ये दोनों ट्रायंगल क्या है आपस में, क्या है, सिमिलर हैं। अगर ये सिमिलर होते हैं सो ये कंडीशन सेटिस्फाई है, हमने लिख लिया। डेट मींस क्या हो गया, ये ए बी क्या है, A B parallel to Q R, बस यही तो प्रूफ करना था, प्रूव्ड या यस दिस इज ट्रू, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ तो देखिए अब मेरे पीछे दो क्वेश्चन लिखे हैं, इनको सॉल्व करते हैं, ठीक है। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव, ठीक है। पहला क्वेश्चन लिखा है क्या, in a triangle P Q R, ठीक है, एक ट्रायंगल है, अभी हमें नहीं पता कैसा ट्रायंगल है, ट्रायंगल है, लेकिन P R square minus P Q square equals to Q R, एक इक्वेशन दे रखी है। M is the point on side P R such that Q M perpendicular P R, ठीक है, और हमें प्रूव करना है ये Q M square equals to P M into M R. ये इक्वेशन दे रखी है, क्यों ना इस इक्वेशन से एक फायदा उठाया जाए। देखिए क्या लिखा है, P R square minus P Q square equals to Q R square है। हम अगर इसको एक साइड ले लें तो क्या हो जाएगा, पी आर स्क्वायर क्या बन जाएगा, क्यू आर का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर, ये बनेगा, ये बनेगा, ये बनेगा ना, ये बनेगा। यानी कहीं ना कहीं क्यू आर, अगर मैं फिगर ड्रॉ कर रहा हूं, ध्यान देना, ये फिगर मैं ड्रॉ करूंगा ना, अभी बहुत ज्यादा ध्यान देना, ये कहीं ना कहीं कैसा फिगर बन रहा है जानते हो, राइट एंगल ट्रायंगल का। हम जानते हैं ना क्या हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ये बनता है, ये वैसा ही बन रहा है, नहीं आया यकीन, देख लीजिए कैसे बनेगा, अभी दिखाता हूं मैं।
ये देखिए, ये P, ये Q, ये R, यही तो कह रहा था। अब देखिए पी आर का स्क्वायर, ये हाइपोटेन्यूज हुई, इसका स्क्वायर क्या होगा, पी क्यू का स्क्वायर और क्यू आर का स्क्वायर। सो यही तो फिगर बना, समझे ना। राइट एंगल यानी कहां पे आया, क्यू पे आया। ये तो रही इसकी कहानी खत्म। अब M is the mid point on side P R, P R पे एक मिड पॉइंट है, कौन सा, M। सच दैट कैसे, Q M perpendicular P R, Q M perpendicular एक ड्रॉ कर दिया, सही से सीधा सीधा ड्रॉ करो भाई, ये कर दिया एम, ठीक है, ये मिड पॉइंट परपेंडिकुलर है, डेट मीन्स ये 90 डिग्री होगा, ठीक है ना। और जहां परपेंडिकुलर ड्रॉ हुआ तो ये वाला एंगल ये वाला एंगल कहीं ना कहीं क्या है, बराबर रहेगा। देखते हैं अब क्या कह रहा है, ये थोड़ा सा मिटा दूं मैं जगह बनाने के लिए, ठीक है। अब मेरे को क्या करना है, ये प्रूफ करना है, ठीक है। दो ट्रायंगल मैं दिखा दे रहा हूं कौन कौन से, इन ट्रायंगल कौन सा, Q M R and triangle P M Q, ये दिख रहा होगा, एक ट्रायंगल ये छोटा वाला, एक ट्रायंगल ये वाला ले लिया हमने। इनमें देखते हैं सिमिलरिटी बन रही है या नहीं, ठीक है। इनमें देखते हैं क्या होगा। मैं एंगल एम और एंगल एम अगर देखूं, इसमें भी एंगल एम है, इसमें भी एंगल है, ये तो कॉमन बन गया, कॉमन एंगल, ठीक है, ये तो कॉमन एंगल हो गया। दूसरा, दूसरा दिखा दूं मैं, एंगल एम क्यू आर, देखना एम क्यू आर ये एंगल, ठीक है, ध्यान रखना ये एंगल बराबर ये एंगल हो जाएगा। कैसे दिखाना, angle Q P M, Q P M, ये क्या होगा, 90 degree minus angle R, 90 degree minus angle R, हाँ 90 डिग्री माइनस एंगल आर, ठीक है ना। यानी ये एंगल हो गया क्या, ये भी इक्वल। अब जब दो एंगल इक्वल हो जाते हैं तो तीसरा ऑटोमेटिक इक्वल होगा, हमें पता है। सो हम क्या लिख सकते हैं कि ये triangle Q M R similar to triangle P M Q, ये हमें पता है, ये हमें पता है। लेकिन हमें प्रूफ तो ये करना है भाई, हमें प्रूफ तो ये करना है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम आ जाते हैं एरिया वाले पार्ट में। हमें पता है एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या, क्यू एम आर बराबर एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना, पी एम क्यू भी फिर क्या होगी, ऐसे होगी, रेशियो में होगी, प्रोपोर्शनल होगी, ठीक है। सो क्यू एम आर कितनी है, क्यू एम आर का एरिया मैं देखूं तो यहां पे क्या है, क्यू एम का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या होगा, पी एम का स्क्वायर, ठीक है। ये इसी के तो बराबर होगी, क्यू एम का स्क्वायर और पी एम के स्क्वायर बराबर होगी एरिया। हम्म, क्यू एम का स्क्वायर और कहाँ गया, पी एम के स्क्वायर के बराबर होगी। कैसे, एरिया क्या होता है, half into base into height. Base क्या है यहाँ पे, क्यू एम आर में बेस क्या है, अगर मैं ये देखूं ये बेस है पी एम, हाइट क्या है यहाँ पे क्यू एम, जगह शॉर्ट पड़ रही है कोई बात नहीं। नीचे वाला पी एम क्यू में, पी एम क्यू में बेस क्या है, सॉरी पी एम क्यू में ये क्या है पी एम, एक सेकंड पहले वाला भी वही ले लिया मैंने, पहला वाला तो क्यू एम आर है ना, क्यू एम आर में इसमें एम आर, इसमें एम आर, एम आर, देखिए वैसा ही बनेगा हमारा। अब क्या होगा इसमें पी एम और क्यू एम, और यहाँ क्या आ रहा है क्यू एम का स्क्वायर और पी एम का स्क्वायर, ये ये गया, हाफ हाफ गया। अब देखिए एक पी एम इधर है, दो पी एम इधर है, तो एक पी एम से ये पी एम कट जाएगा। अब बचा क्या, यहाँ पे क्यू एम आर स्क्वायर आ रहा है और यहाँ एम आर है और ये वाला वहां जाएगा। सो घूम फिर के आ क्या रहा है, यही तो बन जा रहा है, देखिए ना क्यू एम आर स्क्वायर यानी P M into M R, यही तो बन रहा है घूम फिर के, है यही तो बन जा रहा है। तो थोड़ा सा बोर्ड थोड़ा छोटा है इसलिए गैच हो जाता है, लेकिन हम इसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है। Area of triangle Q M R by area of triangle Q P M क्या बन जाएगा, क्यू एम का स्क्वायर और पी एम का स्क्वायर, पता है ना कहाँ गया, क्यू एम का स्क्वायर और पी एम का स्क्वायर। ये चीज तो हमने पहले वाले प्रॉपर्टी पढ़ी होगी उसमें थी ये, ठीक है ना, ध्यान करना। अब ये हो गया प्रूफ। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, find the value of x for which DE parallel to A B. अब ये फिगर बना है डीई यानी ये पैरेलल टू ए बी। अब हमें पता है अगर ये पैरेलल होगा, अगर ये इसके पैरेलल होगा देन क्या होना चाहिए बाई बीपीटी, बीपीटी प्रॉपर्टी, ये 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 मतलब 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 C D by A D equals to C E by कितना बी ई, यही होगा। बस वैल्यू डाल दीजिए, सॉल्व हो गया। वैल्यू डाल दीजिए, कितना कितना है, एक्स प्लस थ्री और three x plus nineteen equals to कितना, x by three x plus four. बस इनको क्या करना है, इनको क्या करना है, सॉल्व। इनको क्या करना है, बस सॉल्व करना है। आओ देख लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे थोड़ा मिटा दूं इसको, जगह बन जाएगी। बहुत छोटा बोर्ड है भाई।
ठीक है, क्या आ रही है, कैसे करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए ना, क्रॉस मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, x प्लस थ्री और यहाँ पे थ्री एक्स प्लस फोर और यहाँ पे कितना x और कितना थ्री एक्स प्लस नाइनटीन, सही कर रहे हैं, ऐसा ही है। अब कर दीजिए, क्या होगा, थ्री इंटू एक्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, फिर कितना हो जाएगा four x plus nine x plus twelve, फिर three x square plus nineteen x, ऐसा ही है। Three x square three x square cut जाएगा, दोनों साइड है इसलिए ये कितना हो जाएगा, नौ चार तेरह एक्स हो जाएगा प्लस बारह और यहाँ कितना है नाइनटीन एक्स। अब ये वहाँ उठा के फेंक देंगे तो बारह इक्वल्स टू नाइनटीन माइनस तेरह एक्स कितना बच जाएगा, हम्म, छः, छः एक्स बारह छः दूनी, यानी एक्स कितना आया टू, निकालना क्या था एक्स, ठीक है ना, यानी सॉल्व ही तो करना था इसमें, बस हमें बीपीटीए पता ही चल गई है अब क्या है, ठीक है ना। सो बेसिक पता होना चाहिए जो मैंने पहले चैप्टर में आपको करा रखा है, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में एक दो क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट देखते हैं। हाँ तो देखिए अब दो क्वेश्चन और लिखे हैं, हम इनको कर लेते हैं। क्या लिखा है देखिए, इन फिगर, ये रहा एक figure, DE parallel to BC, DE parallel to BC, उसका साइज भी दिया हुआ है सिक्स, ये बारह, ठीक है। Find the ratio, then find the ratio of area of area ADE, ADE और डीईसीबी, यानी डीईसीबी, ये एक ट्रायंगल दिख रहा है और ये जो बन रहा है फिगर ट्रेपेजियम टाइप, इसका निकालना है रेशियो इन दोनों के बीच। तो देखिए ये फिगर अगर हमें दिख रहा है, हम कहीं ना कहीं कोशिश करेंगे क्या सिमिलर ट्रायंगल पढ़ रहे हैं तो सिमिलरिटी प्रूफ करते हैं। पहले देखिए triangle ADE and triangle ABC को देखते हैं, ठीक है। ये ट्रायंगल ले लिया हमने, अब इसमें देखा हूँ मैं तो अगर ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, ध्यान देना, ये छोटा वाला ट्रायंगल एडीई और एबीसी में ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा, एंगल एडीई बराबर एंगल एबीसी, क्यों, कोरस्पॉन्डिंग एंगल, कोरस्पॉन्डिंग एंगल कहा जाता है इनको, ठीक है ना। वैसे ही ये, ये वाला ये वाले के बराबर होगा, यानी एंगल एईडी बराबर एसीबी, ठीक है ना। ये भी क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। अब हम जानते हैं दो एंगल इक्वल है और वैसे भी ए कॉमन भी है, ए क्या है, कॉमन बी है ना। हम जानते हैं दो एंगल जब बराबर होगा तो तीसरा automatic by A A A property है ना, बाई ए ए ए क्राइटेरियन, हमें पता है ये बात, ठीक है ना। सो हम क्या कह सकते हैं, triangle A D E similar to triangle A B C, ये सिमिलर हो गया। अब जब सिमिलर हो गया तो हमें पता है सिमिलर ट्रायंगल में हम प्रॉपर्टी लिखी थी area of triangle A D E upon area of triangle A B C, ऐसा लिखते हैं। और उसमें क्या साइड का स्क्वायर लिखते हैं, ठीक है ना, डी ई बाई बी सी, इसका स्क्वायर, सेपरेट स्क्वायर लिख लो या फिर ऐसे लिख लो, तो ये होता है, हमें पता है ये, ठीक है, इसलिए कहते हैं प्रॉपर्टी सब जानना जरूरी है, ठीक है। सो ये होता है। अब डी ई पता है हमें, बी सी पता है, सो ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा भाई, ये कितना हो छह, ये कितना हो जाएगा बारह, ठीक है, इसका स्क्वायर, और ये एरिया ए डी ई और ये एरिया ए बी सी। अब बोलोगे भाई साहब ए डी तो ये वाला तो नहीं है, सब्र करिए, रुको जरा, ठीक है ना। तो ये कितना होगा, पहले सिक्स, सीधा सीधा काट देता हूं तो ये कितना बनेगा टू, यानी इसका स्क्वायर करूंगा तो कितना आ जाएगा one by four, one by four, इसकी वैल्यू आई कितनी वन बाई फोर, ध्यान रखना। अब थोड़ा सा क्या करता हूं मैं, लेट ले लेता हूं एरिया किसका, ए डी ई को मान लेता हूं मैं अगर के, अगर ए डी ई को मैं के मान लूं तो ध्यान रखना हमारे पास इससे क्या बनेगा, K by area of A B C equals to one by four, यानी एरिया ऑफ ए बी सी क्या हो जाएगा, ये ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा फोर के, है? Area of A B C four K बनेगा, और ये क्या बना ए डी ई के। सो हमें पता है एरिया ऑफ डी ई क्या होगा, हमें पता है, ये ध्यान रखना, area of D E C B ये क्या होगा, सिर्फ ये एरिया अगर निकालना है तो बड़ा वाला ट्रायंगल से छोटा वाला ट्रायंगल माइनस कर दो, यानी बड़ा वाला ट्रायंगल क्या है हमारे पास, ये बड़ा वाला क्या है एबीसी, एबीसी अभी मैंने निकाला कितना फोर के, माइनस क्या करूंगा छोटा वाला, छोटा वाला कितना माना था मैंने के, तो ये कितना हुआ थ्री के आ गया। अब, अब A D D E C B भी आ गया और ए डी ई भी आ गया, इन्हीं दोनों के बीच तो रेशियो निकालना था, तो दोनों का रेशियो क्या होगा, एरिया ऑफ क्या है ए डी ई और एरिया ऑफ कितना डी ई सी बी। सो अब ये कितना बनेगा, ए डी ई का कितना था के और इसका कितना था थ्री के, के से के गया, कितना बचा वन बाई थ्री, रेशियो आ गया। यही तो था, यही तो था भाई, ठीक है। तो ये रहा इस तरीके के क्वेश्चन, घबराना नहीं है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन एक और है, ध्यान देना क्या लिखा है, corresponding side of the two similar triangles are in ratio two is to three.
दो सिमिलर ट्रायंगल है, उनकी करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो जो बन रहे हैं वो इस तरीके से बन रहे हैं। If the area of the smaller triangle is 48, भैया बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, अगर वो सिमिलर ट्रायंगल होगा तो ये कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, यानी इसको क्या लिखा है, area of A B C मान लेते हैं स्मॉलर ट्रायंगल, और एरिया ऑफ क्या ये ए डी ई, मान लो यही ट्रायंगल मान लेता हूं, तो A D E by A B C equals to हम क्या लिख सकते हैं, एक रेशियो कितना लिखा है two by three, two by three का रेशियो, ये साइड का रेशियो कितना है टू बाई थ्री, इसका स्क्वायर होता है, ये तो पढ़ा है हमने। अब इसका स्क्वायर होता है, ये ए डी ई स्मॉलर वाला दिया हुआ है, स्मॉलर वाला कितना दिया हुआ, कहाँ गया 48, सो 48 बाई बड़ा वाला नहीं पता, मैं तो बड़ा वाला लिख लेता हूं ए बी सी, और ये टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, सॉल्व कर दीजिए कितना होगा, फोर से वन जा टू जा, ठीक है। अब ये नाइन इंटू बारह कर लीजिए कितना हो जाएगा, so area of A B C, A B C का कितना होगा बारह इंटू नौ कितना हो जाए नब्बे, नब्बे दूनी अठारह, कितना हो गया एक सौ, एक सौ आठ, हम्म, इतना ही तो आएगा एक सौ आठ, ठीक है। कुछ था इसमें नहीं था ना, तो इस तरीके से ही क्वेश्चन को करना है, ठीक है। सो दो क्वेश्चन और देखते हैं इस पे, ठीक है। जितने triangles के हैं मैं कोशिश कर रहा हूं जो भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं यहाँ पे करा दूं आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्लाइड में मेरे पीछे एक क्वेश्चन और लिखा है, हम इसको भी समझ लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं इस समय। क्या लिखा है, it is given that triangle ABC similar to triangle EDF such that AB, AC, DF और DE लिखा हो। Find the length of the remaining side. हमें रिमेनिंग साइड निकालनी बहुत आसान है। क्या है, ABC एक ड्रॉ कर लेता हूं पहले तो, देखिए, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, EDF, नाम दे दीजिए भाई EDF A B C, value लिख दीजिए 5, AC की कितनी है 7, DF की कितनी है 15 और DE की कितनी है 12। इसकी नहीं पता निकालनी है, इसकी नहीं पता निकालनी है। क्वेश्चन यही तो कह रहा है। अब हमें पता है, देखिए जब ट्रायंगल ABC सिमिलर होगा ट्रायंगल EDF, हमें क्या पता है जब ये सिमिलर होता है बाई क्या बीपीटी, हम जानते हैं, या थेल्स थ्योरम, हम क्या जानते हैं जो रेशियोज रहते हैं उनके क्या रहते हैं, बराबर रहते हैं, यानी A B by D E, A B by D E बराबर क्या होगा, A C by E F बराबर क्या होगा, B C by, B C by D F, ये बराबर होगा। वैल्यू डाल दीजिए बस, और कुछ थोड़ी करना है, वैल्यू डालनी है, डाल देते हैं। एक सेकंड, चल रहा है कैमरा, हाँ वैल्यू डाल देते हैं। क्या होगा, क्या होगा, ए बी क्या है पाँच, डी ई क्या है, D E D D D D बारह, ए सी क्या है, ए सी क्या है सात, उसके बाद ई एफ क्या है हमारा, ई एफ, ई एफ देखिए नहीं पता, ई एफ लिखता हूं, बी सी क्या है नहीं पता, डी एफ तो पता है पंद्रह। अब सॉल्व करना है, वैल्यू निकालनी है तो इन दोनों को पहले लेते हैं, तो पांच बाई पंद्रह, सात बाई ई एफ, तो ई एफ क्या हो जाएगा सात इंटू बारह बाई पांच। सॉल्व करेंगे तो कितना होगा इसका, हम्म, चौरासी बाई पांच, डिवाइड करके देखेंगे कितना होगा सोलह पॉइंट आठ। एक तो ये आया, ई एफ आया। अब इन दोनों को करके देखिए क्या करेंगे, seven by E F equals to B C by पंद्रह, ठीक है ना। सो एक सेकंड, ई एफ नहीं, इन दोनों को नहीं देखिए, इन दोनों को देखिए, थोड़ा सा ये लंबा हो जाएगा, इसकी वैल्यू डालूंगा तो लंबा कुछ नहीं होगा वैसे, वैल्यू उसकी भी आ जाएगी, समझे। सो कितना होगा, पांच इंटू पंद्रह बाई बारह, ये बी सी, सॉल्व कर दीजिए, पांच पंजे नहीं, पांच पंजे से तो नहीं होगा, तीन पंजे, ठीक है, और तीन चौक, कितना हो जाएगा, डिवाइड कर दीजिए भाई, पच्चीस बाई चार, पच्चीस बाई चार कितना होगा सिक्स पॉइंट टू फाइव, ठीक है। सो ये वैल्यू दो रह गई तो ये भी आ गई, तो क्वेश्चन क्या हो गया हमारा, ठीक है ना सर। ऐसे करना है, बेसिक मेथड रूल को बस फॉलो करिए, ट्रायंगल खत्म। एक और क्वेश्चन कर रहा हूं, देखिए मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूं इसलिए कह रहा हूं प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में एक क्वेश्चन और, अब एक क्वेश्चन और लिखा है मैंने यहां पे, इसको समझ लेते हैं क्या कह रहा है। A street light bulb is fixed on a pole 6 meter above the level of the street. ठीक है, 6 मीटर अबव है जहां की स्ट्रीट है उससे। If, if a woman of height 1.5 meter cast a shadow of 3 meter, then how far she is away from the base of the pole? मतलब क्या कह रहा है क्वेश्चन समझा रहा हूं मैं। देखिए ये एक पोल है जो है 6 मीटर हाइट का, ये बेस है, ठीक है, और इस पोल से, इस पोल से, ठीक है, कुछ दूरी पे क्या है, एक महिला खड़ी है जिसकी हाइट कितनी है, 1.5 मीटर, ठीक है। अब एक चीज बताऊं, 1.5 मीटर, अब जब ये यहाँ पे बल्ब लगा है, सो ये महिला है, ठीक है, महिला है तो उसकी शैडो जो ऐसे पड़ रही है ना, यहाँ पे ये शैडो पड़ रही है ना इस तरीके से, सो ये कितने पे है, यहां से महिला से यहां तक का ये 3 मीटर पे पड़ रही है इसकी शैडो, यही क्वेश्चन कह रहा है। Then how far C is away from the base of the pole, यानी यहाँ से यहाँ तक ये कितनी, ये नहीं पता, एक्स मान लेता हूँ, नाम लिख देते हैं पहले इसको ए बी, ठीक है, ए बी थोड़ा सीधा बनाना था, मैंने टेढ़ा बना दिया, सी डी और इसको ई मान लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास दो ट्रायंगल बन रहे हैं, देख रही है, एक ए बी ई और दूसरा कौन सा सी ई डी। हमारे पास दो ट्रायंगल बन रहे हैं, लिख लेता हूं मैं, इन ट्रायंगल ए बी ई, ठीक है, एंड सी डी ई, ये दो ट्रायंगल बन गए हमारे पास, ठीक है, आसानी से। अब देखिए इनमें सिमिलैरिटी हम थोड़ी सी प्रूफ कर लेते हैं, सिमिलर ट्रायंगल बन रहे हैं, सिमिलैरिटी प्रूफ अगर हम कर दें तो हमें ये वैल्यू कहीं ना कहीं आ जाएगी। देखिए इसमें दो बातें मैं दिखा दूं, सी डी पैरेलल है ए बी के, पहला तो गिवन है, ठीक है, गिवन है, पैरेलल का मतलब इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। सो अब देखिए एंगल ई और एंगल ई दोनों में कहीं कॉमन है क्या? बिल्कुल कॉमन है, कॉमन एंगल है, ये देखिए ना, ये इसमें और ये बड़े वाले में भी देखिए कॉमन है। उसके बाद यहां से दिखा दूं, ये 90 है और ये 90 है, यानी angle C D E equals to angle A B E, दोनों कितने हैं 90 डिग्री, ये भी हो गया। अब हमें पता है दो इक्वल है, so by A A A criterion हम क्या कह सकते हैं, क्या हो गया कि triangle A B E similar to triangle C D E, ऐसा होगा, बिल्कुल होगा। अब जब ऐसा होगा तो हमें पता है देयर रेशियोज वो भी क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे। इसका मतलब E D by E B होगा और C D by A B, ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, बिल्कुल होगा। सॉल्व करते हैं इसको। ई डी गिवन है क्या? बिल्कुल गिवन है। ई बी क्या होगा? ई बी ये नहीं पता, थ्री और एक्स, तो मान लेते हैं थ्री प्लस एक्स, यही तो माना था हमने। सी डी कितना है? सी डी है वन पॉइंट फाइव। ए बी कितना है? ए बी कितना है? सिक्स। सॉल्व करते हैं, सॉल्व करेंगे, इसको ऊपर लिख लूं मैं, यहाँ थोड़ा जगह हो जाएगी ना, चलो यहीं लिखता हूँ ये वाला स्टेप अभी तो। तो यहाँ पे क्या होगा देखिए, अब three into six equals to three plus x into one point five, ठीक है, क्या होगा अठारह और ये थ्री इंटू कितना होगा four point five plus one point five x, ठीक है। अब आगे लिख लेता हूं यहाँ पे अठारह से फोर पॉइंट फाइव माइनस होगा और वन पॉइंट फाइव एक्स कितना होगा साढ़े तेरह पॉइंट और ये वन पॉइंट फाइव, पॉइंट से पॉइंट हटा दिया, बचा क्या एक सौ पैंतीस और ये पंद्रह एक्स कटा कितना आया नाइन, यानी एक्स की वैल्यू यहाँ पे कितनी आई नाइन।
ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन मैंने आज जितने भी पैटर्न बनते थे कोशिश करी कि आपको आज कंप्लीट कराने की, ठीक है। सो ये रहा हमारा ट्रायंगल वाला पार्ट, हमने खत्म कर लिया। अब हम सर्कल पे आएंगे, ठीक है। पहले कॉन्सेप्ट को समझेंगे, उसके बाद आपके क्वेश्चंस लगाएंगे जो कि board exam के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही। video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट जल्दी ही आपके साथ। और जिसने पुरानी वीडियोस नहीं देखी प्लेलिस्ट में आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। सो sample paper भी लेके आऊंगा। ओके, thank you, धन्यवाद, जय हिंद।